तस्वीर देख रहे हैं इसे बड़े ध्यान से देखेगा क्योंकि यही वो तस्वीर है जो आपको दिलाएगी साइकोलोजी में एक्स्ट्रा नमबर कैसे दिलाएगी क्यों दिलाएगी यह सब देखेंगे हम आगे चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज हम पढ़ेंगे पेपर टू एपलाइट साइकोलोजी लिंग का मनोविज्ञान तो अभी तक हिंदी मेडियम के लिए किसी ने इस तरह से नहीं बताया जैसे हम बताने वाले हैं तो वीडियो को अंतर तक देखिएगा ध्यान से देखिएगा यह वीडियो एक्शुरी दो पार्ट में होगा आज हम पार्ट वन करेंगे और फिर अगला पार्ट टू तो आज हम देखेंगे पेपर टू का सबसे आखरी का पॉइंट लिंग का मनोविज्ञान जिसमें है साइकलोजी ऑफ जेंडर और आज हम देखेंगे ग्लास सीलिंग इफेक्ट यानि कि ग्लास सीलिंग प्रभाव यह वीडियो इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम दोनों देख सकते हैं क्योंकि हिंदी मीडियम वाले को तो देखना ही देखना है और इंग्लिश मीडियम वाले अभी अकर देखेंगे तो उनको एक अच्छी समझ डेवलप होगी और चीजों के डीप प्रसेसिंग करेंगे तो अच्छा है उनके लिए फाइदे बंद है तो चलिए स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले आपको यह जानना जरूरी है कि किस प्रकार का आता है तो यह आया था 2020 में मन विज्ञान पेपर टू में प्रश्न था काच्छ वितान प्रभाव क्या है उन कारकों की उधारणों के सहित विवेचना कीजिए जिन्होंने कुछ महिलाओं को इस काच श्वितान को बंग करने में सुसाध्य किया वाट इस मीन बाइ ग्लास सेलिंग इफेक्ट डिसकुस्ट फैक्टर्स इलस्ट्रेट पितिक सम एक्जाम्पल्स यह आया था दस माग का कोशन मतलब कहीं न कहीं यह टॉपिक इंपोर्टेंट है कहीं न कहीं आपको यह वीडियो कंप्लीट करने के बाद आपको यह दस नंबर आसानी से मिल सकते थे 2018 की बाद करें तो यह समाज फिर से आया कि भारतिय समाज में स्त्री पुरश भूमिका को रोडी बद बनाने स्वयम पूरवक भविश्यवानी सेल्फ फॉल्फिलिंग प्रोफेसी करने तथा काच्छत प्रभाव यानि कि जो हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में ग्लास सिलिंग इफेक्ट मालूम होगा तो आप जो बाकी दो चीज़ें उनसे रिलेट कर पाएंगे और उनके बीच एक संबंद स्थापित कर पाएंगे तो यह सवाल था 15 नंबर का तो आप समझ रहे हैं कि यह एक important topic है तो चलिए स्टार्ट करते हैं काच्छत प्रभाव यानि क कि ग्लास सीलिंग प्रभाव कि आजकल के संगठनों की नीतियों तथा नियमों में लिंक समानता का समर्थन किया जाता है आप जैसे देखते हैं हर जगे जेंडर एक्क्वालिटी की बात की जाती है कि हर जगे एक समान होना चाहिए महिला इवन पुरुष दोनों जैसे कि आपने देखा होगा कि UPSC के एक्जाम में भी लड़कियों को बढ़ावा दिया जाता है ताकि क्वालिटी डेवलप हो और आप को समानता डेवलप कर सके इसके लिए इसके लिए तस्वीर देख रहे हैं आप एक पुरुष एक महिला साथ में काम कर रहे हैं मूल रूप से भरती एवं पदोनती के समय इन पर विशेज जोर दिया जाता है means at the time of recruitment and promotion ठीक है इन दोनों ही समय लिंक समानता पर जोर दिया जाता है जैसे अगर कोई recruitment चल रही है कोई भरती चल रही है तो अगर 10 लोगों को लेना है तो 4-5 महिलाए लेनी चाहिए 4-5 पुरुष इस तर इक्वलाइजेशन इक्वल दोनों को समानता डेवलप कर सके ऐसा आजकल के organization करते हैं कोई भी महिला कर्मचारी अपनी युग्यता वा कला कोशल के अधर पर संगठनों में उच्च पद प्राप्त कर सकती है means अगर कोई अच्छा काम करेगा no matter वो लड़का हो या लड़की अधिकार की बात कर रहे हैं समान अधिकार की बात कर अधिकार तो नहीं कहेंगे में संगठनों में समानता भी बात कर रहे हैं तो लेकिन स्थितिया प्रैक्टिकली और कुछ है बात की जाए तो पूरे विश्व में मात्र 15 प्रदिशत महिलाई हैं जो मैनेजर की पोस्ट पर हैं प्रबंद की अपदों पर आसीन है और सिर्फ 6 महिलाई हैं जो CEO के पर कारेबार समाल रही है यह डेटा वेरी कर सकता है लेकिन फिर भी अगर आप देख रहे हैं फिर भी 15 से 20 प्रदिशत भी अगर महिलाई है उचे पदों पर हैं तो mostly 80% तो फुरुषों नहीं कबजा दमा के रखा है जबकि होना क्या चाहिए 50-50 अकॉर्डिंगली ठीक है तो जो की theory-wise क्या कह रहे हैं हम कि equal चाहिए लेकिन practically possible नहीं हो पारहे है अब यह पिरी- inability क्यों यह अंतर क्यों आ रही हैं यह जो डिफरेंस है यह क्यों develop हो रहा है यह अंतर क्यों आ रहा है वो कही न कहीं develop नहीं हो पारही है यह weekwo भी रही है तो उसमें काफी बड़ा gap है तो इन स्थित्यों को परिभाश्चित करने तो दो तर्क है दो थेवरीज है कह सकते हैं सबसे पहले ये कि अभी तस्वीर देख रहे हैं यहां क्या हो रहा है एक पूरुश एक महिला के ओपर चिल ला رहा है ठीक है? अभी क्यों चिल ला रहा है? वो देखते हैं महिलाए नेतर्व करने वह उच्छ पदों पर पहुँचने के काबिल नहीं है यह कहा जाता है mostly कि जो महिलाए है वो leadership नहीं कर सकती नेतर्व नहीं कर सकती यह उच्छ पदों पर पहुँचने के लायक नहीं है उस काबिल नहीं है वो तना काम नहीं कर सकती कि उपर मेनेजर की पोस्ट को हासिल कर सके यह हुआ पहला तरक अब दूसरे तरक की बात करते हैं तो यह जो देख रहे हैं आप यह महिलाएं यह तीन महिलाएं अच्छा काम करके उच्छ पदों पर आसीन हो सकती हैं लेकिन यहाँ पर क्या है सब्सक्राइब को रही है कि कोई अद्रिश बाधा मौझूद है जो उन्हें उपर जाने से रोकती है और जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख रहे हैं यह इस तरह नहीं बन पाती है और सिर्फ नीचे के पदों तक उन लेवल्स तक हायरार्की में ऊपर नहीं आपाती सि कि पहली संभावना को तो पूर्ण रूप से गलत साबित कर दिया गया है कि पहली कंडिशन थी कि वह इस और नहीं यह तो बिल्कुल गलत가 तो इसका मतलब है कि यह सत्य है कि महलाों के नेतरत कि रोचयली भिन्हरय में में मैं इस मैंनला के ऊपर तक आ षायर उन सब्सक्त airport परक यहाँ पर है कि उनकी नेत्रत्व को जो shali होती है वह त 한데 थिया किसे होती है वो देखेंगे आगे अब धीर अब को समझ लेना है कि माहिला आज किसी भी वह कमजोर नहीं है किसी भी स्यृ國师 में कमजोर नहीं है ची अ इघ्ली एन जॉंसन ने 1990 में यह बताया कि पुरुषिव महिला दोनों ही एक समान प्रभावशाली नेत्रत्व करती हैं मेंज एक पुरुष जिस तरह से LEAD करता है और एक महिला जिस तरह से LEAD करती है यह दोनों ही एक समान है इसमें कोई फरक नहीं है, तो फिर फरक कहां आता है, फरक आता है कि वो किस तरह नेत्रत करती है, या एक छोटा सा एक्जामपल देंगे आपको, कि जो पुरुष है, वो किसी को चिला के, डाट के, काम करवा सकते हैं, या फिर कुछ महिला है, वो प्यार से बोलके, अच्छे का ग्रूप है, उनको किस तरह से लीड करती है, सिर्फ इसमें डिफरेंस हो सकते हैं, बात करते हैं, अगली, कि जो महिला है, वो क्या होती है, ज़्यादा सहवागी होती है, एवं पारस्परेक रूप से उन्मुक होती है, राइट, वो इंटरपर्सनल रलेशन्शिप जो ह इंटरपर्सनल कमिन्मुकेशन जो है, उस पर जादा बिलीव करती है, और निरंकोष होती है, फिर भी वो प्रभावशाली नेतरत्व करने में किसी से कम नहीं है, तो पुरुष्क भी होते हैं, और महिलाएं होती हैं, यह दोनों ही नेतरत्व करते हैं, दोनों ही एक समान तो फिर दिक्तत कहा आती है, दिक्कत आती है उस अद्रिश्य बाधा की, जिसके लिए हम इतनी सब कहानी पढ़ रहे हैं, अता महिलाओं के उच्च पदों पर कम प्रतिनिदित्प करने का एक मात्र और प्रमुक कारण क्या है, उस अद्रिश्य बाधा का होना, ठीक है, तो वो अद्रिश्य बाधा क्या है, वो देखेंगे हम आगे, इसके पहले अगले पार्ट में, आपको क्या करना है, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, टेलिग्राम पे जोईन करना है, साइको आई एस हिंदी, और यह जो तस्वीर आप देख रहे हैं, इस से आप समझ सकते हैं कि क्या कहना चाहते हैं अगले पार्ट में, तो कहीं न कहीं आप यह जो वीडियो देख रहे हैं, इस से समझी है कि यह महिला है, दोनों काम एक साथ कर रही है, क्या कर रही है, तो जो अद्रिश्य बाधा है, इसको हम कवर करेंगे, अगले चैप्टर में वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है तो इसलिए तब तक आप साइको आईएस हिंदी को सब्सक्राइब करें टेलेग्राम पे जॉइन करें और मिलते हैं अगले वीडियो में वीडियो पसंद आया हो तो शेयर करें लाइक करें कमेंट करें और किस टॉपिक पर आपको है चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप इस तस्वीर को देखिए और पॉइंट नोट डाउन करिए आपको इस तस्वीर में क्या-क्या दिख रहा है कमेंट कर सकते हैं धन्यवाद